फिल्म उड़ता पंजाब के लिए हाल ही में बेस्ट एक्ट्रेस का आईफा वोर्ड जीतने वाली आलिया भड ने एक शौकिंग खुलासा किया है एक इंट्रिव्यू के दोरान आलिया ने बताया कि डिरेक्टर इमतियाज अली की फिल्म हाईवे की शूटिंग के दोरान उन्हें पब्लिकली यूरिन करनी पड़ी थी दरसल इस फिल्म के लिए हम घुमकड़ों की तरह शूटिंग कर रहे थे फिल्म के कई सीन हमें हाईवे पर ही शूट करने पड़ते थे सड़क किनारे ना कोई टॉलेट था और ना ही कोई वैनिटी वैन आलिया के मुताबिक एक बार हम हाईवे पर ट्रक से जा रहे थे तब ही हमें काफी खुबसूरत लोकिशन दिखी हम वहां रुके और फैसला किया कि यहां लाइट्स अच्छी हैं इसलिए कुछ हिस्सा यहां शूट करना चाहिए हलंकि शूटिंग के दौरान वहां ना तो कोई टॉलेट था और ना ही वैनिटी वैन ऐसे मैं मुझे सड़क किनारे ही यूरिन करने जाना पड़ा आलिया के मुताबिक वह हाइवे काफी भयानक था और शूटिंग के दौरान पब्लिक प्लेस पर यूरिन करनी पड़ी फ्लेम मीडिया रिपोर्ट